हेलो एवरीवन, मैं S K Singh medical admission counsellor. NEET PG 2023 MCC counselling का जो शेड्यूल है ऑल इंडिया कोटा 50% और डीएनबी डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए वो रिलीज कर दी गई है एमसीसी के द्वारा। तो आप लोग जाएं एमसीसी का ऑफिशियल साइट पे और वहां से आप चेक कर पाएंगे इसका शेड्यूल। 27 से इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। वैसे स्टूडेंट जो एमसीसी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप लोगों को काउंसलिंग शेड्यूल जानना काफ़ी आवश्यक है। इसमें दो तीन चार ऐसे मेजर चेंजेस देखने को मिला है, इसे काउंसलिंग काफ़ी डिफर हो सकता है कंपेयर टू लास्ट ईयर। हो सकता है कुछ कुछ स्टूडेंट को कम से कम स्कोर पे भी सीटें मिल सकती है पार्टिकुलर कुछ ब्रांचेज, लेकिन कुछ कुछ ऐसे ब्रांच या फिर कुछ कुछ ऐसे कॉलेजेज होंगे जहाँ पे काफ़ी अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट भी जा सकती है और नेगेटिव शिफ्ट भी, डिपेंडिंग ऑन your choice, कैसे आप चॉइसेस को मेंटेन कर रहे हैं। मैं काउंसलिंग शेड्यूल को बताने से पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जो नीट यूजी 2023 का जो काउंसलिंग शेड्यूल आया था उसके अकॉर्डिंग मैं लास्ट, लास्ट के वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूं कि काफ़ी अच्छा चेंजेस आपको NEET PG 2023 में भी दिखेगा compare to NEET UG 2023 counselling schedule. और वैसा ही आपको देखने को मिला क्योंकि ये काउंसलिंग अथॉरिटी काउंसलिंग बोर्ड ही है एमसीसी, और जो यूजी के लिए रूल होगा वो सेम रूल आपको पीजी में भी लागू किया जाएगा। ऐसे कंडीशन में यहाँ पे तो दो मेजर चेंजेस जो है खास करके, वैसे तो चार से पांच चेंजेस बोल सकते हैं। पहला नंबर कि जो डीम्ड यूनिवर्सिटी था उसके लिए राउंड वन, राउंड टू और मॉपअप राउंड ही सिर्फ ऑनलाइन हुआ करता था, लेकिन इस बार डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए सारे राउंड ऑनलाइन होंगे। यानी कि स्टे वैकेंसी राउंड जो कॉलेज लेवल हुआ करता था वो राउंड आपको कॉलेज लेवल ना होके ये ऑनलाइन एमसीसी ही काउंसलिंग अलॉटमेंट प्रोसेस करेगी। इसके साथ साथ दूसरा जो चेंजेज है वो राउंड वन, राउंड टू और मॉपअप राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन हुआ करता था, लेकिन स्टे वैकेंसी में उन्हीं स्टूडेंट को एलिजिबल किया जाता था जो राउंड वन, राउंड टू या फिर मॉपअप राउंड में ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं और उन्हें सीटें नहीं मिल पाई है। ऐसे कंडीशन में इस साल से क्या हुआ है कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी आप कर सकते हैं स्टे वैकेंसी राउंड में और फ्रेश चॉइसेस भी कर सकते हैं, यानी कि थ्री चेंजेस, फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी करेंगे और फ्रेश चॉइसेस भी करेंगे। अब एक पॉइंट और यहाँ पे आता है चेंजेस, जो चौथा चेंजेस जो है आपको फोर्थ चेंजेस, कि पहले जब क्या हुआ करता था कि जब आपको किसी भी सीट अलॉट होती थी एमसीसी काउंसलिंग के थ्रू, या फिर वो गवर्नमेंट हो, प्राइवेट या फिर डीम्ड हो, या फिर आपको डीएनबी का सीट हो या फिर एनबी डिप्लोमा का, इसके लिए जो भी पार्टिकुलर कॉलेज अलॉट होता था उसके उस कॉलेज में जाकर डॉक्यूमेंटेशन करना होता था, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और रिपोर्टिंग। लेकिन अब क्या है कि आपको उस कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिपोर्टिंग तो करना ही है, इसके बाद उसे एमसीसी भी एक बार फिर से उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे उन ज्वाइंट कैंडिडेट को। अगर वहाँ पे कोई फॉल्ट पकड़ा जाता है तो इन सीट को कैंसिल किया जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में जो ऑल इंडिया कोटे या फिर डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए जो एनआरआई कोटे से लोग सीटें लिया करते थे किसी और के नाम पे या फिर जिनका ब्लड रिलेशन नहीं है, उन स्टूडेंट को प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। वैसे जनरली चल सकता है, लेकिन अब इस बार जो स्टूडेंट एनआरआई के नाम पे, मैनेजमेंट के नाम पे डीम्ड यूनिवर्सिटी में खास करके सीटें बुक करा रखे हैं, उन स्टूडेंट को, कुछ स्टूडेंट को उनमें से काफ़ी अच्छा नुकसानात हो सकते हैं। यदि आप बिना सोचे समझे अगर किसी कॉलेज में आपने सीट बुक करा रखा है और लास्ट ईयर या इसके लास्ट ईयर आपके रैंक के अकॉर्डिंग सीटें नहीं मिली है, तो इस साल भी मुश्किल हो सकता है। इसलिए बैकअप आप लेके चलें, किसी पार्टिकुलर कॉलेज पे डिपेंड ना हो। तो हम एक बार देखते हैं जो काउंसलिंग जो होगा हमारा एमसीसी का शेड्यूल आ चुका है, इसके अकॉर्डिंग स्टेट का भी लगभग लगभग एट स्टेट का काउंसलिंग शेड्यूल आ गया है। लेकिन जो काउंसलिंग अलॉटमेंट होगा वो आपको अल्टरनेट करके होगा। पहले राउंड वन ऑल इंडिया का होगा, इसके बाद स्टेट का होगा, फिर राउंड टू ऑल इंडिया का होगा, फिर राउंड टू होगा स्टेट का होगा। तो इसका टेंटेटिव शेड्यूल जो है वो कल या परसों तक आ जाएगा, जिसमें बताया जाएगा कि एमसीसी का जो काउंसलिंग है और जो अलॉटमेंट का जो लास्ट डेट होगा राउंड वन का वो दिया होगा, और साथ में सभी स्टेट का भी दिया होगा कि इस डेट से इस डेट तक सभी स्टेट का राउंड वन का काउंसलिंग फिनिश करना होगा। इसके बाद राउंड टू का भी दिया रहेगा। तो वो जैसे ही आएगा मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। हम देखते हैं सबसे पहले काउंसलिंग शेड्यूल, या फिर काउंसलिंग शेड्यूल स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर से मैं बता दूं कि वैसे स्टूडेंट जो Admission लेना चाहते हैं, Admission गाइडेंस लेना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहां की आप सीटें ले सकते हैं, कम से कम स्कोर पे भी सीटें मिलेंगे। या फिर आप हमारा गाइडेंस लेना चाहते हैं तो आप चाहें तो, या प्रीमियम सर्विस लेना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा इंडिया में छः से सात स्टेट में सेंटर है, चाहे तो उन सेंटर पे विजिट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका एड्रेस दिया हुआ है, साथ में स्क्रीन पर नंबर दिया, चाहे तो वहाँ से आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले जो आपको सीट मैट्रिक्स जो रिलीज होगी राउंड वन के लिए, एमसीसी का जो राउंड वन का काउंसलिंग होगा, all India quota fifty percent, deemed university, central university के लिए, डीएनबी के लिए, एफएमजी के लिए और साथ में डिप्लोमा के लिए, इसका जो सीट मैट्रिक्स आएगा वो twenty seven to twenty eight जुलाई को आएगा। जो पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट है उसके अकॉर्डिंग रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होगा वो 27 जुलाई से स्टार्ट होगा और फर्स्ट अगस्त तक रजिस्ट्रेशन चलेगा। इसके बाद चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग करना होगा आपको रजिस्ट्रेशन के बाद। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस मैं आप लोगों को बता ही दिया हूँ, लेकिन एक बार फिर से बता देता हूँ। अगर आप एमसीसी के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको एमसीसी का ऑफिशियल साइट पर जाना होगा, W W W dot M C C dot N I C dot in पे ट्वेंटी सेवन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को। इसके बाद जाने के बाद आपको क्या करना होगा, न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन अमाउंट मैं आपको एक बार क्लियर कर देता हूँ। जनरल के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए, गवर्नमेंट सीट के लिए करते हैं या फिर डीएनबी के लिए करते हैं, एनबी डिप्लोमा के लिए करते हैं या फिर क्या बोलते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए करते हैं, तो जनरल के लिए वन थाउजेंड रजिस्ट्रेशन अमाउंट होगा जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, और twenty five thousand security deposit करना होगा जो कि रिफंडेबल होता है। वहीं कैटेगरी वाले student OBC SC ST के लिए बात किया जाए तो फाइव हंड्रेड रजिस्ट्रेशन अमाउंट और टेन थाउजेंड सिक्योरिटी अमाउंट जो कि रिफंडेबल होता है।
यदि गवर्नमेंट के साथ साथ अगर आप डीएनवी के साथ साथ आप अगर डीम्ड के लिए पार्टिसिपेट करते हैं तो इन सभी के लिए आपको फाइव थाउजेंड का रजिस्ट्रेशन अमाउंट जो कि नॉन रिफंडेबल होगा और टू लाख रुपीज़ का सिक्योरिटी डिपॉजिट करना ही होगा, तभी आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। इसके बाद आप चॉइस फिलिंग करेंगे, चॉइस लॉकिंग करेंगे। यदि आप चॉइस चॉइस लॉक नहीं करते हैं तो भी आपको ऑटो लॉक हो जाएगा। इसके बाद प्रोसेसिंग ऑफ अलॉटमेंट होगा। प्रोसेसिंग ऑफ अलॉटमेंट का जो डेट दिया हुआ है थर्ड अगस्त से फोर्थ अगस्त तक, रिजल्ट जो है आपको फाइव अगस्त को आ जाएगा। इसके बाद अपलोड ऑफ डॉक्यूमेंट जो करना होगा, यहाँ पे देखिए कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा एमसीसी के पोर्टल पे। ये भी एक बड़ी चेंजेज है, बिग चेंजेज है कि एमसीसी के साइट पे पहले डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होता था, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है रिजल्ट के बाद, वो सिक्स अगस्त तक कर देना है। रिपोर्टिंग के लिए समय दिया होगा सेवन टू थर्टीन अगस्त, और इसके बाद भी जो एमसीसी वेरिफिकेशन करेगी आपका डेटा को वो twenty four to sixteen August twenty twenty three को उन रिपोर्टेड स्टूडेंट को। अब राउंड वन में जो स्टूडेंट फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराए, राउंड वन के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए, जिनको सीटें मिल गया, और आपको अगर लगता है कि सीटें आपको जो मिली है वो सही सीट है तो आप उसको रिपोर्ट करके उसको फाइनल सीट कर सकते हैं। यदि जिन्हें जिन्हें सीट मिला और उससे संतुष्ट नहीं है तो राउंड वन में आप फ्री एग्जिट ले सकते हैं। और यदि आपने चाहा कि नहीं इस सीट को लेते हुए मैं राउंड टू में अपग्रेड करूं तो उस सीट को आपको ज्वाइन करना होगा। ज्वाइन करने के बाद आप राउंड टू में सिर्फ चॉइस फिलिंग करेंगे, और यदि आपका राउंड टू में सिर्फ आपको चॉइस फिलिंग करना होगा। तो हम आते हैं, हम राउंड टू की तरफ देखते हैं। राउंड टू में जो काउंसलिंग शेड्यूल के अकॉर्डिंग बताऊं तो सेवनटीन अगस्त को आपको सीट मैट्रिक्स आएगा टेंटेटिव, और रजिस्ट्रेशन जो राउंड टू में होगा फ्रेश रजिस्ट्रेशन जो राउंड वन में नहीं किए थे वैसे स्टूडेंट राउंड टू में रजिस्ट्रेशन करेंगे। उसका डेट है seventeen to seventeen August to twenty first August. Choice filling के लिए eighteen August to twenty two August को चॉइस फिलिंग होगा। प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट जो राउंड टू का होगा वो twenty third to twenty fourth August. Result आपको ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त को आएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करना है ट्वेंटी सिक्स अगस्त को, और रिपोर्टिंग का डेट जो दिया हुआ है कॉलेज में जिनको सीट मिल जाती है राउंड टू में उन्हें ट्वेंटी सेवन टू फोर्थ अगस्त तक रिपोर्ट करना होगा। आपको नाइन डेज का समय मिल रहा है। इसके बाद जो एमसीसी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगी, डेटा को आपको वेरीफाई करेगी वो फाइव टू सिक्स अगस्त को। इसके बाद राउंड टू के बाद जो नॉन रिपोर्टिंग और नॉन ज्वाइनिंग जो सीटें बच जाएगी उन सीटों के लिए मॉपअप राउंड कराई जाएगी, यानी कि राउंड थर्ड। अब ये राउंड थर्ड हो गया, पहले मॉपअप राउंड बोला जाता था, लेकिन अब इसका भी नाम चेंज करके राउंड थर्ड कर दी गई है। तो राउंड थर्ड का जो काउंसलिंग होगा वो आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा सेवेंथ सितंबर टू ट्वेल्व सितंबर तक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा।
और चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग का जो फैसिलिटी होगा 8 सितंबर टू 13 सितंबर। प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट होगा 14 टू 15 सितंबर और आपका रिजल्ट आएगा 16 सितंबर को। और एमसीसी को जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना हो सेवनटीन सितंबर तक कर सकते हैं। रिपोर्टिंग करने का समय जो दिया हुआ है अलॉटेड स्टूडेंट को वो 18 टू 25 सितंबर, यानी कि 8 डेज का टाइम मिलेगा आपको कॉलेज को रिपोर्ट करने के लिए। इसके बाद एमसीसी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगी, डेटा को वेरीफाई करेगी 26 टू 27 सितंबर को। इसके बाद स्टार्ट होगा आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड काउंसलिंग। इन स्ट्रे वैकेंसी राउंड में मैंने जो बताया आपको कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन का फैसिलिटी जो दिया गया है, इसका जो आपको रजिस्ट्रेशन का डेट होगा और फी पेमेंट करने का डेट होगा वो आपको 28 सितंबर से 30 सितंबर, और चॉइस फिलिंग और लॉकिंग होगा वो 29 से 1 October. Processing of seat allotment twenty sorry second October to third October. Result आपको फोर्थ अक्टूबर को आ जाएगा और डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा एमसीसी को फिफ्थ अक्टूबर तक। और ज्वाइन करने का डेट दिखा दिया गया आपको 5 डेज का समय दे दिया गया है सिक्स टू टेंथ अक्टूबर, ये आपको दिया हुआ ज्वाइन करने के लिए समय दिया हुआ है। यहाँ पे आपको कोई मेंशन नहीं किया गया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो एमसीसी करती है वो करेगी या नहीं करेगी, इसका कोई डेटा मेंशन नहीं यहाँ पे है। यहाँ तक मैं बता दूँ कि जो काउंसलिंग जो है NEET PG 2023 का वो लगभग आपको टेंथ अक्टूबर तक ये फिनिश हो जाएगी। तो आपको अभी से चीज़ों को एनालाइज करके चलना होगा। आप एमसीसी के साथ साथ स्टेट को भी टारगेट करके चलें, खास करके जो गवर्नमेंट सीट लेना चाहते हैं। ये नहीं कि सिर्फ आप एमसीसी काउंसलिंग कीजिए, ऑल इंडिया का काउंसलिंग कीजिए, ये नहीं कि सिर्फ आप, सिर्फ आप अपने स्टेट का कीजिए, ऑल इंडिया का नहीं कीजिए। ऐसे में फंस सकते हैं। हो सकता है कि आपको अपने स्टेट से नहीं ऑल इंडिया से अच्छे कॉलेज मिल जाए, या हो सकता है कि आपको ऑल इंडिया से नहीं स्टेट से अच्छे सीटें मिल जाए, लेकिन आपको लास्ट राउंड तक जाना ही होगा यदि आपको सीटें आपके अकॉर्डिंग नहीं मिल पाती है। Last round in the sense third round, mop up round. लेकिन यहाँ पे और आता है जिनका स्कोर ही बहुत कम है और PRIVATE COLLEGES में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एमसीसी में डीम्ड में ट्राई कीजिए, इसके साथ साथ PRIVATE में भी मल्टीपल ऑप्शन लेके चलें, तब आप सेफ जोन में हो सकते हैं, अदरवाइज आप फंस सकते हैं। बाकी आप लोग को एडमिशन चाहिए एनआरआई कोटे, मैनेजमेंट कोटे या फिर नॉर्मल, तो आप चाहे तो कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम आपको प्रॉपर गाइड करेंगे और सीट मिलने में आपको ज़्यादा सपोर्टिव हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फिलहाल के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.